तो फाइनली नोकिया ने अपने नए स्मार्टफोन नोकिया एक 6 को लॉंच कर दिया है तो यह स्मार्टफोन नोकिया के पहला ऐसा स्मार्टफोन है जिसमें आपको आपको आइफॉन X जैसा नौच डिस्प्ले देखने को मिलेगा तो यह जो Nokia का नया स्मार्टफोन इसको लेकर बहुत सारी लिक में चले वो पहले सामने आ चुकी थी जिससे यह हमें पता चले गया था कि Nokia जो अपना upcoming स्मार्टफोन लाने वाला है जिसमें हमें notch display देखने को मिलेगा बट इसके नाम को लेकर confusion था कि इसका नाम जो हो तो नोकिया अपने नए स्मार्टफोन Nokia X6 को लांच कर दिया है तो इसको लेकर बहुत सारी लिक में जिए वो पहले लिक हो चुकी थी तो अब यह जो स्मार्टफोन यह अब लांच हो जुगा है तो इससमार्टफोन के खास बात है कि इसमें अम हमें नॉच डिस्पले देखने को मिल जाता है जिसमें आपको उपर की तरफ चोटा सा सा नॉच देखने को मिलता है इसकी डिस्प्लेव वो पूरी तरफ बह опред बस आपको नीची की तरफ छोटा सा एक बैजल देखने को मिलेगा जहां पर आपको नोकिया की ब्रांडिंग दी गई है जो की स्मार्टफून को काफी कूल लुक दीता है तो सबसे पहले थो हम इस स्मार्टफून की प्राइस को लेकर ही बात कर लेते हैं तो जैसा कि मैं आपको वीडियो में पहले बता है कि इसे कंपणी ने तीन वियरेंट में लॉंच करा है तो इसका जो पहला वियरेंट है वो है 4GB के राम और 32GB इंटर्नल स्टॉरिज वाला ज इसकी जो कीम्यत है वो 18,000 रुबे के करीब रखी गई है तो भाई इसकी जो प्राइस वो काफी अच्छी रखी गई है यहां पर जो मुझे काफी ज्यादा पसंद आया तो आप बात कर लेते हैं इसके फुल इस स्पेसिपिक असन के बारे में तो इस स्पेसिपिक असन के अधू काफी दंतार दिये गए हैं तो अगर डिस्प्ले की बात करें तो इसमें हमें 1.8 गीगाएर्ट का O contracorre Snapdragon 636 का processor दिया गया है तो आप बात कर लेते हैं इसकी camera की तो camera की बात करे के लिए तो इसमें dual rear camera का setup द्युते आप तेखने को मिल जाता है जिसमें हमें primary camera जो हो 16 megapixel का दिया गया है और secondary camera जो हो 5 megapixel का दिया गया है और एकर front camera की बात करे तो front camera हमें यहां 16MP का मिल जाता है साथी बहतर फोटोग्राफी के लिए इसमें AI फीचर को भी एड़ करा गया है साथी स्मार्टफोन के बैक साइड में रेर क्यामरे के ठीक नीचे फिंकर प्रिंट स्कानर देखने को मिल जाता है जिसे काफी सही जगा प्लेस करा गया है साथी मैं आपको बता तो कि इस स्मार्टफोन में हमें USB-type support मिल जाता है जो कि इस price range में काफी अच्छी बात है connectivity के बात करें तो यह जो स्मार्टफोन यह 4G वोल्टी को सपोर्ट करेंगा तो यह जो स्मार्टफोन इसकी फीचर सो इसके नोंकिया इसे 2-3 महिन उवे इंडिया में लॉंच कर दे पर इसको लेकर अभी तक किसी तरह के को official update नहीं आया है तो जैसे किसी तरह के को official update आता है इस स्मार्टफोन के इंडिया में लॉंच होने को लेकर मैं वीडियो उना कर इस चैनल पे upload कर दूँगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें तो भे मज़ा तो तब हैगा जब HMD Global Nokia लगवग इसी प्राइस में इसे इंडिया में भी लॉंच कर दे तो आपको क्या लगता है ये जो स्मार्फोन ये बाकि सारी इसी प्राइस रेंज के स्मार्फोन को टक कर दे पाएगा और अगर ये जो स्मार्फोन ये इंडिया में लॉंच होता ही तो इसकी जो कीमत है वो कितनी होनी चाहिए नीचे कमेंट करके जरूर बताना तो फिलाल के लिए इस वीडियो में बस इतना है अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो लाइक कीजिए साथ ही इसे अपने दूस्तों के अच्छेर कीजिए ताकि उन्हें भी इसके बारे में पता तरह सके और अगर आपका किस तरह के कंफियोजन है तो आप नीचे कमेंड बॉक्स पर कमेंड करके मुझसे पूँच सकते हो मैं उसको रिप्लाइं को जरूर दूँगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना अब लितो फिरें मैं मिलता आपस एक नहीं वीडियो में तब तक के लिए बबाई थैंक यू